नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे पद्मश्री से सम्मानित सुप्रसिद्ध लेखिका सुनीता जैन जी की कहानी कमाई। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए कमाई। आज सुबह से उसके सिर में हल्का दर्द है। बड़े ही बेमन से वह जल्दी जल्दी तैयार होकर घर से निकली। निकलते निकलते दरवाजे के पास लगी लेटर बॉक्सों की कतार में अपने लेटर बॉक्स में झांकना नहीं भूली है। जानती है डाक दो बजे से पहले कभी नहीं आती और अभी आठ भी नहीं बजे हैं, पर उसका मन घर से आने वाली चिट्ठियों में भरमाता फिरता है। मुश्किल सबसे बड़ी यह है कि छः सात रोज़ के इंतज़ार पर चिट्ठी आती है और मिनट दो मिनट में पढ़ी जाती है। जैसे ही पढ़कर रखी जाती है, नई चिट्ठी का इंतज़ार शुरू हो जाता है। कभी कभी उसे लगता है कि दिन ब दिन ज़िंदगी कैद होती जाती है और चिट्ठियाँ दूर के घंटा घर की आवाज़। उसे लगता है कि जो यथार्थ है वह भ्रम हुआ चला जा रहा है और जो वास्तव में भ्रम है वह यथार्थ सा उसे जकड़े है। वह डर जाती है। अप्रैल का महीना है, सुबह की हवा में अभी ठंडक बाकी है। सड़क पर आ उसने स्वेटर के बटन बंद करते हुए घड़ी की तरफ देख लिया है। बस आने में दस मिनट और हैं। वैसे तो अस्पताल दूर नहीं और वह पैदल भी जा सकती है, पर इस देश में उसे लगता है कि पैदल कोई चलता ही नहीं। एक आध बार पैदल गई तो उसे बेहद अकेलापन महसूस हुआ। और फिर कितने ही लोग बाद में पूछते हैं, आशा आज सुबह तुम्हें वाइन स्ट्रीट पर देखा था, मैंने हॉर्न भी दिया पर तुमने देखा ही नहीं। कहाँ जा रही थी इतनी सुबह? कहीं नहीं, जरा स्टोर तक जा रही थी। वह टालती रही है अब तक। सुबह की धूप में चमकती अपनी यूनिफॉर्म और रबर के सफ़ेद जूते देख वह थोड़ी कलसा गई है और किनारे से हट पेड़ के नीचे हो गई है। कल ही की बात है, किनारे खड़ी थी कि सर्र से खोसला की गाड़ी बगल से निकल गई। वह कटकर रह गई थी। वह तो अकेला था, शायद उसे पहचान नहीं सका होगा। खड़े खड़े एकाएक उसे अपने पर बेहद दया आने लगी और जी हुआ कि घर लौट जाए और खूब रोए, पर बस आने में पाँच मिनट बाकी हैं और उसे काम पर जाना है।
सामने की डोनट कॉफ़ी शॉप से एक आदमी आधा खाया डोनट हाथ में लेकर बस स्टॉप की तरफ बढ़ा आ रहा है। वह मन ही मन हिसाब लगा रही है कि अपने देश में इस समय शाम होगी, घर पर खाना बनकर तैयार हो गया होगा और माँ बारी बारी से सबको बुला रही होगी। अरे शामू, अपने बाबूजी को बुला कि खाना तैयार है, और गुड्डो रत्ती को भी बुला भाई, मैं क्या सारी रात यहाँ बंधी बैठी रहूंगी। और फिर भाई बहनों का शोर, हम यह नहीं खाते, हमें गोभी नहीं अच्छी लगती, भिंडी क्यों नहीं बनाई, कल ही तो बनाई थी, रोज रोज वही बनेगी तो तेरे बाबूजी बिगड़ेंगे। अब खा ले गुड्डो, ये नखरे अभी कर ले, ससुराल जाएगी तो रोज याद करेगी माँ के हाथ का खाना। उसके सिर का दर्द बहुत बढ़ गया। सामने से बस आती दिखाई नहीं दे जाती तो वह ज़रूर मुड़कर घर वापस चली जाती, चाहे फिर जो भी होता। बस वाइन स्ट्रीट से चल होल्डरिज पर बाएं मुड़ी। खोसला का घर वहां से दिखाई देता है। खोसला नया नया आया है यहाँ। डिटराय से आते ही उसने बड़ा सा आलीशान मकान खरीदा है। दो दो कारें रखी हुई हैं, एक खुद चलाता है, दूसरी बीवी के पास रहती है। कोई कह रहा था उसे बीस हजार डॉलर सालाना मिलते हैं। बीस हजार डॉलर, डेढ़ लाख रुपया साल। उसने हिसाब लगा लिया और एक लंबी सांस छोड़ दी। इतना कमा रहा है और फिर भी यहीं बसा हुआ है। वह सोचती है कि उसे इतना पैसा मिले तो फौरन बिस्तर बांधकर दिल्ली का ही टिकट कटवाए। अस्पताल की सोलह मंजिल इमारत दूर से दिखाई देने लगी। उसकी उंगली उसकी नाक के सोने छेद पर आकर तनिक रुक गई और हाथ उसने गोदी में गिरा लिया। छह या सात बरस की थी वह। मामा के यहाँ गर्मी की छुट्टियों में आगरा गए थे। इस बात को भी अठारह साल हो गए। नाक कान बींधने वाला उनकी गली में आया था। मामी ने कहा कि लाओ लगे हाथ लड़की की नाक बिंधवा ली जाए। माँ की तो ज़्यादा इच्छा नहीं थी, पर वह स्वयं ही उतावली हो गई थी। नहीं माँ, कृष्णा और गुन्नों की तो नाक में लौंग है, हम भी पहनेंगे। नाक बिंधवाई, जरा भी रोई नहीं और तीसरे दिन उसकी नाक पर खूब बड़ा दाना बन गया था। कृष्णा और गुन्नों ने खूब छेड़ा उसे, जरूर तूने चने खाए होंगे तभी नाक पर चना उगा है, हमने मना नहीं किया था। और जब धागा कटा तो आंख से झरझर पानी बह गया था। छेद में मामी ने नीम के सूखे तिनके को पहले तेल में नरम कर फिर थूक में भिगो भिगो कर उसे पहनाया था।
दिल्ली के लिए जब वापस चलने लगे थे, तब मामा ने हल्की सी बेहद बारीक हीरे की कणी की लौंग ला दी थी, जो माँ ने उठाकर रख ली थी। कोई चार बरस पहले जब वह बीए के पहले वर्ष में थी, वह लौंग उसे पहनने को मिली थी और तब से वह उसे पहने ही रही थी। पर परसों एक साथ में काम करने वाली पूछ बैठी, अरे यह नाक में क्या पहना है? बात अनसुनी कर वह खिसक गई थी। जानती थी कि साथिन पूछेगी, तुम कहाँ की हो? और उसे कहते हुए लाज लगती है कि वह इंडिया की है। उसे जब यह नौकरी मिली तो पहले दस दिन उसे बच्चों के वार्ड में काम करना पड़ा। वह काम उसे तनिक बुरा नहीं लगा। कुछ व्यस्तता, कुछ नई नई नौकरी ने उसे सोचने या महसूस करने का मौका ही नहीं दिया। पिछले पाँच दिन से उसकी बदली वृद्ध व मानसिक रोगियों के वार्ड में हो गई है। पहले ही दिन से उसे वहाँ बेहद बुरा लगता है। उसे अपने पद की हीनता का एहसास एकाएक बहुत अधिक हो गया है। उसे लगने लगा है कि वह अपने प्रति, अपने देश के प्रति कुछ लज्जाजनक काम कर रही है। वह रात रात भर सो नहीं पाती और थकावट से टूटते शरीर को उसका जी होता है किसी गहरे तालाब में डाल दे, जहाँ से वह पूरी की पूरी स्वच्छ होकर निकले। अस्पताल से बस एक ब्लॉक दूर रह गई। एक कंपन उसके शरीर में होकर चला गया। जाते ही उसे हेड नर्स के साथ उन दोनों अति वृद्ध रोगियों के बिस्तर लगवाने होंगे और फिर दोनों को नहलाना होगा। मलमूत्र के पैन उठाने की तो शायद उसे फिर भी धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी, पर रोगियों को नहलाने में उसके शरीर का रोआ रोआ घृणा से भर जाता है। फिर उसे इस सब की आदत नहीं। वह वृद्धा बेहद भारी है और उससे संभलती नहीं। हेड नर्स को परसों काफ़ी शिकायत उससे थी। कहाँ छह फुटी वह अमेरिकी औरत, कहाँ 105 पाउंड की वह खुद, पर किसी से कह भी तो नहीं सकती। डर लगता है कि कहीं घर तक बात न चली जाए। पिताजी को बहुत बुरा लगेगा। वह सोच भी नहीं सकते कि आशा ऐसा काम करती होगी और तिस पर गौड़ ब्राह्मण होकर। पर अवध उसका पति और ही तबीयत का जीव है। उसी ने तो जोर दे देकर यह नौकरी करने को कहा है। हिंदी में आशा एमए है, कोई और तो नौकरी मिल नहीं सकती। एक यही नौकरी थी और अवध का बार बार कहना, हाथ की मेहनत की कदर सिर्फ यही देश जानता है। आशा इसी से इतनी तरक्की की है इसने। यहाँ तो लखपति का लड़का अखबार बांटता है और बड़े बड़े लोगों के बच्चे होटलों में वेटर का काम करते हैं। तो हम में ही क्या लाल लगे हुए हैं जो झूठी मान्यताओं को पकड़े बैठे हैं।
अवध से वह डरती है, कहती कुछ भी नहीं। उसे अस्पताल में क्या क्या हीन काम करने होते हैं और वह अपने आप को मेहतरानी जैसा महसूस करने लगती है, यह भी उससे बताया नहीं जाता। जिसे खुद नहीं दिखता उसे दिखाना क्या। अस्पताल की सीढ़ियां चढ़ते उसे याद आ रहा है कि जब अवध से उसकी सगाई हुई थी और सहेलियों को मालूम हुआ था कि वह अमेरिका जाएगी तो वे उसे अपने घेरे से बाहर किसी अच्छी, किसी बड़ी दुनिया का जीव मानने लगी थीं। उनकी ईर्ष्या में आदर भी था और उनके भीतर विस्मय कि आशा में ही ऐसा क्या है जो उसे अवसर मिला है। अवध कहा करता है कि अवसर के सिर्फ एक लट होती है, बाकी सिर गंजा। जब सामने आए पकड़ लेना चाहिए, अन्यथा पकड़ से छूट जाएगा। शायद वह ठीक कहता है। जब डबल रोटी खाते खाते जी तंग आ जाता है तो उसको गरम गरम मकई की रोटी याद आती है और सरसों का साग, जिसमें ताजे बिलोए मक्खन की बड़ी सी सफ़ेद सफ़ेद डली डुबकियां लगाती हैं। यह सोचकर तो उसका दिल ही बैठ जाता है कि अवध ने अभी पढ़ाई शुरू ही की है और पीएचडी करते उसे चार साल लग जाएंगे। सड़क पर मिलने जुलने वालों से तो वह कतराती है कि कहीं उसकी नौकरी के विषय में न जान जाएं। लंच टाइम में आशा जल्दी जल्दी अस्पताल की सीढ़ियां उतर कोने के ड्रग स्टोर की तरफ जा रही है। उसे याद नहीं रहा था कि यहाँ वेतन हर दो सप्ताह में मिलता है। उसके वेतन का पहला पहला चेक आया है। वह हिसाब लगाती जा रही है कि छोटी ननंद की गुड़िया लेनी है, बड़ी ननंद का स्वेटर, दोनों कब से मंगा रही हैं। रति ने बैटरी से चलने वाला छोटा टेप रिकॉर्डर मंगाया है और गुड्डो ने बहुत लिखा है, जीजी रेवलॉन की लिपस्टिक भेज दो। उसकी चाल में इस समय एक अजीब तत्परता है। वह एकदम भूल गई है कि उसने सफ़ेद यूनिफॉर्म व भद्दे से दिखने वाले रबर के जूते पहने हैं और यह कि घुटने से टखने तक उघड़ी उसकी टांगों की शेप तीन दिन पुरानी हो गई है। उन पर छोटे छोटे नए बाल उगाए हैं। उसे यह भी याद नहीं कि वह अभी नर्स भी नहीं है, सिर्फ नर्स सहायिका है, जिसे अपने यहाँ दाई कहते हैं। उसकी हथेलियों में उसकी अपनी कमाई है, साफ सुथरे हरे हरे अमेरिकी डॉलर। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।